और क्लास 10 वालों कैसे हो? तो बच्चो, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10 के Footprints Without Feet का चैप्टर नमबर 2, The Thief's Story जिसे लिखा है Ruskin Bond ने बच्चो, इस चैप्टर में दो ही कैरेक्टर है पहला एक चोर, जिसकी उम्र सिर्फ 15 साल है लेकिन वो चोरी करने में बहुत माहिर होता है वो दुसरों से मिठी-मिठी बाते करके उनके घर काम पर लग जाता है और सही टाइम मिलने पर वहां से चोरी करके भाग जाता है दूसरा, एक 25 साल का आदमी जिसका नाम अनिल होता है जो की बहुत ही काइंड है और एजिली किसी पर भी भरोसा कर लेता है बच्चो, चैप्टर की सुरुवात में अनिल रेस्लिंग मैच देख रहा होता है और वो दिखने में बहुत लंबा और पतला आदमी होता है जब चोर अनिल को देखता है तो वो सोचता है कि ये आदमी बहुत केरलेस दिख रहा है शायद वो चीजों को बहुत सीरियस नहीं लेता ऐसे आदमी को लूटने में मज़ा भी आएगा और आसानी भी होगी बच्चो, इसके बाद चोर चैप्टर में बताता है कि पिछले कुछ दिनों से उसके साथ कुछ सही नहीं चल रहा है उसका लक उसका साथ नहीं दे रहा है इसलिए वो अपने मन में सोचता है कि वो इस आदमी का भरोसा जीत कर इसके घर काम करेगा और सही टाइम मिलने पर चोरी करके भाग जाएगा बच्चो यही सब सोचकर चोर अनिल के पास मक्कन लगाने के लिए जाता है और कहता है कि अरे सर आप तो खुद एक रेसलर की तरह दिखते हैं बच्चो चोर का मानना था कि अगर हम किसी की गलत तारीफ करते हैं तो हमें दोस्ती करने में आसानी होती है लेकिन बच्चो अनिल को पता था कि वो उसकी गलत तारीफ कर रहा है तो वो चोर को उल्टा बोलता है कि हाँ तू भी तो रेसलर दिख रहा है जब चोर ने ये सुना तो वो एकदम शौक्ड हो गया क्योंकि वो भी दिखने में पतला था चोर को पता चल गया था कि अनिल समझ गया है कि वो उसको मखन लगा रहा है इसके बाद चोर अनिल से कहता है कि हाँ सर मैं रेसलिंग किया करता था फिर अनिल चोर से उसका नाम पूछता है तब चोर अपना नाम हरी सिंह बताता है बच्चो चोर का असली नाम हरी सिंग नहीं था वो हर महीने अपना नाम बदल लेता था ताकि वो पोलीस से और उनसे बच सके जिनके घर उसने पहले ही चोरी कर रखी है बच्चो इसके बाद चोर और अनिल रेस्लिंग के बारे में बात करते हैं पर जब चोर के पास और कुछ बात करने को नहीं होता है तो अनिल वहाँ से जाने लगता है यह देखकर चोर अनिल का पीछा करने लगता है जब अनिल उसे देखता है तो वो चोर को हेलो बोलता है इसके बाद चोर अनिल को एक अच्छी सी स्माइल देता है और कहता है कि मैं तुम्हारे साथ काम करना चाहता हूँ. फिर अनिल कहता है कि पर मैं तुम्हें पे नहीं कर सकता यानी काम के पैसे नहीं दे सकता. बच्चो ये सुनने के बाद चोर कुछ समय के लिए सोचता है और कहता है कि अच्छा तो क्या तुम मुझे खाना खिला सकते हो फिर अनिल चोर से पूछता है कि क्या तुम्हे खाना बनाना आता है चोर दुबारा से जुट बोलता है और कहता है कि हाँ मुझे खाना बनाना आता है फिर अनिल कहता है कि अगर तुम खाना बना सकते हो तो सायद में तुमको खाना खिला भी सकता हूँ बच्चो इसके बाद अनिल चोर को अपने रूम पर ले जाता है जो कि जमुना स्वीट नाम के शॉप के उपर थी रूम पर पहुँचने के बाद अनिल चोर से कहता है कि तुम बैलकनी में सो सकते हो बच्चो उस रात चोर अनिल के लिए जो खाना बनाता है वो इतना खराब होता है कि अनिल उसे खुद न खाकर गली के कुटों को खिला देता है और चोर को यहां से जाने को कहता है पर चोर जाता नहीं है बलकि अनिल के आसपास ही रहता है और जब अनिल उसे देखता है, तो वो बड़े अजीब तरीके से smile देता है। अनिल जब ये सब देखता है, तो उसकी भी हसी निकल जाती है। इसके बाद अनिल चोर से कहता है कि अगर तुम्हें खाना बनाना नहीं आता, तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें सिखा दूँगा। बच्चो, इसके बाद अनिल चोर को बहुत चीज़े सिखाता है जैसे cooking करना, अपना नाम कैसे लिखते हैं। और अनिल चोर से वादा भी करता है कि वो उसे पुरा sentences कैसे लिखते हैं और number कैसे add करते हैं, ये भी सिखा देगा। बच्चो, चोर बताता है कि वो बहुत भाग्यसाली है क्योंकि उसे पढ़ने का मौका मिल रहा है। और उसे पता था कि अगर वो एक बार पढ़ना लिखना सीख जाता है, तो वो अपने जीवन में कुछ भी पा सकता है। बच्चो, चोर सुबह अनिल के लिए चाय बना देता था। उसके बाद अनिल चाय पी कर आफिस चला जाता था। इसके बाद चोर का काम होता था, बाजार जाकर दिन के जरूरी समान लाने का। जहां से चोर जो एक से दो रुपए बचते थे, वो अनिल को न देकर खुद रख लेता था। अनिल को इसके बारे में पता होता है, पर वो इस बात का बुरा नहीं मानता था। चोर बताता है कि अनिल बहुत अजीब तरीके से पैसे कमाता था, वो एक हफ़ते पैसे दुसरों से उधार लेता था और दूसरे हफ़ते उसे लोटा देता था, अनिल बस चेक का इंतजार करता था और जैसे ही उसे चेक मिलता वो सेलिब्रेट करता था, बच्चो चोर कहता ह रात को चोर अनिल को पैसे बिस्तर के नीचे रखते हुए देखता है, तो वो सोचता है कि मैं अनिल के लिए लगभग एक महीने से काम कर रहा हूँ, पर मैंने शॉपिंग करते समय छोटे मोटे चोरी के अलावा कुछ बड़ा हाथ नहीं मारा है, इसलिए वो सोचता है कि सके, जब अनिल घर पर ना हो बच्चो, अनिल ऐसा पहला बंदा था जो इस चोर पर इतना बरोसा कर रहा था, चोर चैप्टर में बताता है कि ऐसे आदमी को लूटना बहुत मुश्किल है, जो की बहुत बरोसा करता है, पर ऐसे आदमी को लूटना आसान है जो की बहुत ल समय है असली काम करने का क्योंकि बहुत दिन से मैंने कोई बड़ी चोरी नहीं की है जिसके कारण मेरी प्रैक्टिस भी जुट गई है और अब मुझे प्रैक्टिस की जरूरत है वैसे भी अनिल मुझे काम करने का कोई पैसा भी नहीं देता और उसके पास जो पैसा होता है लाइट बैलकनी से आकर बेड पर आकर पड़ रही होती है चोर बिस्तर के अंदर हाथ डालता है और पैसे निकालने की कोसिस करता है उसी समय वो अनिल के फेस पर देखता है जहां उसे कोई टेंशन नहीं दिखता मतलब की अनिल एकदम खुश था उसे अपने पैसो को लेकर कोई टेंशन नहीं था चोर जब पैसे निकाल रहा होता है तभी अनिल करवट लेता है यह देखकर चोर एकदम डर जाता है और वो जल्दी से पैसे निकाल कर वहां से भाग जाता है बच्चो, चोर भागते भागते सड़क पर जाता है और वहाँ वो पैसो को अपने पजामे के नाडे से बांता है और फिर भागने लगता है और कुछ देर बाद वो फिर रुखता है और पैसो को गिनता है उसने कुल 600 रुपए चोरी किये थे और सारे नोट 50-50 के थे इसके बाद चोर रेलवे स्टेशन पर जाता है जहां वो टिकेट भी नहीं लेता क्योंकि उसने आज तक अपने जीवन में कभी टिकेट नहीं लिया था और जब चोर प्लैटफॉर्म पर पहुँचता है तो वो देखता है कि ट्रेन धीरे-धीरे जा रही थी चोर आराम से उस ट्रेन को पगड़ सकता था पर पता नहीं उसे क्या होता है वो ट्रेन को पगड़ता नहीं बलकि जाने देता है जब ट्रेन चली जाती है तो वो पूरे स्टेशन पर अकेला होता है वहां आसपास और कोई नहीं होता है चोर सोचता है कि राथ हो रही है अब मैं कहा जाऊं? मेरे तो कोई दोस्त भी नहीं है क्योंकि दोस्त मदद कम समस्या ज्यादे लाते है और अगर मैं इतने सारे पैसे लेकर होटल में जाता हूँ तो होटल वालों को शक हो जाएगा अगर मैं किसी को यहां इस सिटी में जानता हूँ तो वो अनिल ही है बच्चो इसके बाद चोर पास के बाजार में जाता है और इधर उधर घूमने लगता है तब फिर वो सोचता है कि मैंने आज तक अपने जीवन में सिर्फ चोरी किया है इसके अलावा कुछ नहीं किया है और इस दौरान मैंने लोगों के चेहरों को भी पढ़ना सीख लिया है जब वो अपनी चीजें खो देता है अगर एक लालची इंसान अपनी चोरी के बारे में सुनेगा तो उसे अगली चोरी के लिए डर रहेगा एक अमीर इंसान को गुस्सा आएगा और एक गरीब इंसान मान लेगा कि उसके घर चोरी हुई है पर अनिल जैसे लोगों को दुख होगा इसलिए नहीं क्योंकि उसने अपने पैसे खो दिये बलकि इसलिए कि जिस इंसान पर उसने भरोसा किया उसी ने धोखा दे दिया बच्चो इसके बाद चोर जाकर मैदान यानी खुली जगह पर लगी कुरसी पर बैट जाता है जहां उसे हलकी ठंड लग रही थी क्योंकि नोवेंबर का महीना अभी-भी शुरू हुआ था कुछ समय बाद बारिश भी शुरू हो जाती है जिससे चोर पूरी तरीके से भीग जाता है वो वापस से बाजार में जाता है और एक टावर के नीचे जाकर बैट जाता है जिसके उपर एक क्लॉक लगा था जो की मिडनाइट का समय दिखा रहा था इसके बाद चोर दुबारा से पैसे निकालता है और देखता है कि सारे नोट भीग चुके थे बारिश के कारण वो सोचता है कि अनिल मुझे दो-तीन रुपे दिया करता था सिनिमा देखने के लिए और अब मेरे पास उसके सारे पैसे हैं न तो मुझे अब उसके लिए खाना बनाना पड़ेगा और ना ही अब मुझे होल सेंटेंस सीखने को मिलेगा बच्चो मतलब की चोर को अंदर से बहुत बुरा लग रहा था वो सोचता है कि अगर मैं एक बार पढ़ना लिखना सीख जाता हूँ तो मैं एक दिन में सौ रुपे से ज्यादा भी कमा सकता हूँ और वैसे भी किसी के घर चोरी करना आसान काम है पर किसी से रिस्पेक्ट पाना और एक बुद्धिमान आदमी बनना बहुत कठिन काम है और बच्चो यही सब सोच कर चोर अनिल के पास वापस जाता है और डरते डरते वो पैसो को दुबारा से बिस्तर के नीचे रख देता है और जाकर सो जाता है सुबह जब चोर उठता है तो वो देखता है कि अनिल पहले से उठा था और उसने चाय भी बना ली थी इसके बाद अनिल चोर के पास आता है और चोर को पचास रुपए देते हुए कहता है कि अब से तुमको तुम्हारे काम के लिए पैसे मिलेंगे और हाँ आज से हम whole sentence को भी लिखना सीखेंगे बच्चो जब चोर अपने हाथ में पैसे लेता है तो वो देखता है कि वो नोट अभी भी भीगी हुई थी और उसे लगता है कि सायद अनिल को यह पता चल गया है उसने पैसे चुराय थे पर फिर भी अनिल अपने आपको ऐसा दिखा रहा है कि कुछ हुआ ही नहीं है चोर एक बार दुबारा से अनिल की तरफ देखता है और एक अच्छी सी स्माइल देता है और वो चैप्टर में बताता है कि इस बार वाली स्माइल कोई फेक नहीं थी बलकि रियल थी बच्चो इसके बाद ये चैप्टर यही खत्म हो जाता है अगर आपको समझ में आया हो तो सब्सक्राइब कर देना और अगर आपको और क्लास 10 के चैप्टर देखने हैं तो आप यहां क्लिक भी कर सकते हैं